Marne ke baad Tulsi aur Gangajal क्यों रखते हैं मुंह में, आइए जानते हैं। एक समय की बात है, एक बार माता पार्वती भगवान शिव से कहती हैं, हे प्रभु, मेरे मन में एक शंका है, कृपया मेरा margdarshan करिए। तब भगवान शिव बोले, हे देवी, क्या है तुम्हारी शंका, कृपया मुझे बताओ। तुम्हारी शंका का निवारण करके हमें प्रसन्नता होगी। तो माता पार्वती कहती हैं, हे प्रभु, जब कोई मनुष्य मृत्यु के बाद तुलसी पत्र का जल अपने मुख में पाता है और रोज तुलसी में जल देने से भला क्या होता है, तो उस मनुष्य को कौन से फल की प्राप्ति होती है? तब भगवान शिव कहते हैं, हे देवी, तुमने जो प्रश्न पूछा है वह समस्त मानव जाति के कल्याण हेतु अत्यंत उपयुक्त है। हे देवी, तुलसी पत्र से संबंधित मैं आपको एक पवित्र कथा सुनाता हूँ, आप इस कथा को ध्यान से सुनिए। तब माता पार्वती कहती हैं, हे प्रभु, मैं इस कथा को पूरे ध्यान से सुनूंगी और लोक कल्याण हेतु इस कथा का प्रसार भी करूंगी। तब भगवान शिव कथा सुनाना प्रारंभ करते हैं। हे देवी, गंगा तट के किनारे एक भील परिवार रहता था, जिसमें पांच भाई अपनी बहन के साथ रहते थे। उसके माता-पिता किसी बीमारी के कारण गुजर गए। बहन सबसे छोटी थी और वह मेरी बहुत बड़ी भक्त थी। वह हर दिन सुबह तुलसी में जल चढ़ाती थी, नित्य रूप से पूजा पाठ करती थी। यह पांचों भाई हर रोज जंगल में जाकर शिकार करते थे और जो भी मिले उसे घर लाकर पकाकर खाया करते थे। उनका रोज का यही काम था और बहन घर के काम करके भाइयों की सेवा करती थी, उनके लिए खाना बनाती थी। फिर एक दिन उसका हाथ एक चाकू के कारण मछली को काटते हुए कट गया। उसके हाथ से खून बहने लगा तो उसने उस रक्त को दीवार से पोंछना चाहा। फिर सोचा कि भाइयों को इस बात का पता लगने पर उन्हें बुरा लगेगा, अगर कपड़े से पोंछ लूं तो क्या हो सकता है, और वह भी, लेकिन फिर उसे लगा कि वह भी उनकी नज़रों से बच नहीं सकता है, इसलिए उसने उस रक्त को मछली में ही डालकर मछली को पका दिया। और रात को जब भाइयों ने मछली को खाया तो वो उंगलियां ही चाटते रह गए। उन्हें वह खाना बहुत ही पसंद आया। उसके बाद सबसे बड़े भाई ने बहन से पूछा, आज खाने में क्या मिलाया है जो खाना इतना स्वादिष्ट बना है? तो उसने कुछ भी नहीं बताया। अगले दिन खाने का स्वाद बिल्कुल पुराने जैसा ही था, इसलिए बड़े भाई ने बहन को कसम दिलाई कि उसने खाने में भला क्या मिलाया था। बहन ने अपने हाथ के रक्त के बारे में उसे बता दिया। बड़े भाई के कुटिल दिमाग में एक बुरा ख्याल आया कि क्यों न हम अपनी बहन को ही मारकर खा जाएं, क्योंकि उसके रक्त की चार बूंदें जब इतनी स्वादिष्ट हैं तो उसका मांस कितना स्वादिष्ट और मुलायम होगा। अगले दिन बड़ा भाई अपनी वह कुटिल योजना अपने सारे भाइयों को बताता है और सबसे छोटे भाई को छोड़कर सारे भाई राजी हो जाते हैं। बड़ा भाई अपनी बहन की हत्या करने की साजिश करता है। दूसरे दिन वे सभी अपनी बहन की शादी कराने हेतु उसे दूसरे गांव चलने के लिए मना लेते हैं।
फिर वे सभी अपनी बहन के साथ रास्ते की एक छोटी सी गुफा में ले जाकर उसे बांध देते हैं और उस पर बाणों से वार शुरू कर देते हैं। तभी उस स्त्री ने मन ही मन ईश्वर की प्रार्थना करते हुए कहा, हे प्रभु, अब आप ही मेरी रक्षा कर सकते हैं। और तभी एक चमत्कार होता है। सबसे बड़ा भाई बाण तो चलाता है, लेकिन वह निशाना चूक जाता है। उसका निशाना बार बार चूक जाता है। दूसरे भाई भी एक एक करके बाण चलाते हैं। अंत में सबसे छोटे बड़े भाई, छोटे भाई को बाण चलाने को कहते हैं, किंतु वह मना कर देता है। तब सभी भाई उसे ही जान से मारने की धमकी देते हैं। वो उसकी बहन स्वयं मुझसे विनती करते हुए बोली, हे प्रभु, अब आप मेरे छोटे भाई की रक्षा करें और मेरे प्राण ले लीजिए। ऐसा कहते ही सबसे छोटे भाई का बाण बिना निशाने के ही बहन के सीने को भेद जाता है। तब वो चार भाई अपनी ही सगी बहन को काट कर पकाते हैं और आपस में परोसते हैं। अंत में सबसे छोटे भाई को उसका सिर खाने को देते हैं। वह अत्यंत दुखी होकर मन ही मन बहुत रोता है और उसने अपने कपड़ों में एक मछली का टुकड़ा छुपा कर रखा था। उसने उस मछली को ही खाने में मिलाकर खा लिया। खाते समय उसने अपने पात्र के नीचे एक छोटा सा एक छोटा सा गड्ढा खोदकर उसमें और उसमें अपनी बहन के सर और हाथ पैर के टुकड़े डाल दिए। फिर वे सब वहां से चले जाते हैं। फिर दूसरे दिन छोटा भाई इस जगह पर आकर एक बांस का पेड़ अपनी बहन की याद में लगा देता है और उसे रोजाना पानी भी देता है। इसी तरह कुछ दिन बीत जाने के बाद एक साधु उस बांस के पास मलमूत्र त्यागने हेतु जाता है तो वहां से आवाज आती है, हे साधु महाराज, आप इस जगह पर मलमूत्र का त्याग ना करिए। तब वह साधु आश्चर्य से एक बांस के टुकड़े को काट कर अपने पास रखता है और उसकी एक बांसुरी बना लेता है। जब भी वह साधु बांसुरी बजाता था तो उसमें से एक स्त्री की सुंदर गाती हुई आवाज आती थी। वह साधु उस बांसुरी को बजाते हुए अपने जीवन यापन करने लगा। कुछ समय बीत जाने के बाद साधु बड़े भाई के घर गया तो उस बांसुरी से आवाज आने लगी, इसी दुष्ट ने मेरी हत्या की है। ऐसा सुनते ही बड़ा भाई घर से भागते हुए आया और उसने उस साधु को अपने द्वार से आगे भगा दिया। इसी तरह वह साधु उन चार भाइयों के द्वार पर जाता है, किंतु वह सभी साधु को वहां से भगा देते हैं। साधु को तब कुछ हद तक यह बात समझ में आ जाती है कि जिस स्त्री की आत्मा इस बांसुरी में रहती है उसका इन लोगों के साथ जरूर कुछ न कुछ नाता है। किंतु बेचारा साधु उन सभी के साथ कुछ भी नहीं कर सकता था। साधु फिर अंत में पांचवें भाई के द्वार पर जाता है। तभी वो बांसुरी कहती है, यही मेरे प्रिय भाई का घर है। जब घर में बैठे दुखी भाई को अपनी बहन की पुकार सुनाई दी तो वह भागते हुए घर के बाहर जाता है, किंतु देखता है कि एक साधु बांसुरी लेकर द्वार पर खड़ा है। उस साधु ने उसे बताया कि यह आवाज इस बांसुरी से आई है। तब वह भाई उस साधु से विनती करते हुए बांसुरी मांगता है और वह साधु उस बांसुरी को पांचवें भाई को देता है और वहां से चला जाता है।
फिर वह भाई अपनी बहन की आवाज़ वाली बांसुरी बजाता है तो वह कहती है, हे भाई, मुझे पता है तुम मुझसे बहुत प्रेम करते हो, किंतु मेरी मुक्ति के लिए तुम हर दिन घर की तुलसी में जल चढ़ाओ और भगवान श्री हरि विष्णु की नित्य दिन पूजा पाठ करो। अपनी बहन की बात को मानकर वह भाई नित्य दिन तुलसी में जल देता और घर में भगवान विष्णु की पूजा पाठ करता था। फिर एक दिन जब वह भाई तुलसी को जल देते हुए मन ही मन भगवान विष्णु के नाम का जप कर रहा था तो स्वयं भगवान विष्णु उसी तुलसी के पौधे से उस गरीब भाई के घर में प्रकट हुए। फिर वह भाई तुरंत भगवान विष्णु के शरण में आया और सच्चे मन से स्तुति करने लगा। तब भगवान विष्णु ने उस भाई को तुलसी पत्र का जल उस बांसुरी में डालने को कहा और उसने भगवान विष्णु का नाम लेते हुए उस बांसुरी में तुलसी पत्र से जल डाला तो भगवान विष्णु के आशीर्वाद से उस स्त्री का पुनर्जन्म होकर वह स्वयं उस बांसुरी से बाहर आ गई। तब उन दोनों भाई बहन को भगवान विष्णु ने तुलसी के संबंध में महत्वपूर्ण ज्ञान दिया था। फिर भगवान शिव कहते हैं, हे देवी, वह ज्ञान जब आप भी ध्यान से सुनो, तुलसी को देवी लक्ष्मी का ही रूप माना जाता है। तुलसी में हर रोज जल चढ़ाने से जीवन की सभी परेशानियां दूर होती हैं और सुख शांति आती है और धन का लाभ होता है। तुलसी में जल चढ़ाते समय चंदन का तिलक लगाना शुभ माना जाता है। तुलसी में जल चढ़ाने का सही समय सूर्योदय से लेकर उसके दो से तीन घंटे तक का ही होता है। तुलसी के पौधे में रविवार को जल नहीं चढ़ाना चाहिए। मंगलवार को तुलसी में जल चढ़ाने से भगवान विष्णु और देवी लक्ष्मी दोनों ही प्रसन्न होते हैं। रोज सुबह स्नान करने के बाद तुलसी में जल अर्पित करने से जीवन के दुर्भाग्य दूर होते हैं। फिर भगवान शिव कहते हैं, हे देवी, मृत्यु ही जीवन का परम सत्य है। मृत्यु के उपरांत व्यक्ति का विधि पूर्वक अंतिम संस्कार करने का विधान है, जिससे उसके शरीर को मुक्ति मिल सके और वह एक शरीर को त्याग कर दूसरा शरीर धारण कर सके। इस प्रकार से जब व्यक्ति मोक्ष की प्राप्ति करता है तो उसे सभी पापों से मुक्ति मिलती है। मृत्यु के समय मुंह में गंगाजल डालना चाहिए। इसका कारण है कि गंगाजल कभी खराब नहीं होता है और कुछ बूंदें ही मृत्यु उपरांत व्यक्ति के लिए मोक्ष के द्वार खोल देंगी। मृत्यु के समय व्यक्ति के मुख में गंगाजल डालने से उसे कई शारीरिक कष्टों से मुक्ति मिल जाती है और आसान मृत्यु मिल जाती है। यदि मृत्यु के समय व्यक्ति के मुख में तुलसी की पत्तियां रखी जाती हैं तो मरने वाले व्यक्ति की आत्मा को भगवान विष्णु का आशीष प्राप्त होता है और वह संसार की मोह माया से मुक्त हो जाता है। वहीं शरीर के सारे कष्ट दूर होते हैं और आत्मा सभी बंधनों से मुक्त हो जाती है। तुलसी के नाम से ही यमलोक में कष्ट देने वाले राक्षस हैं, वह शांत हो जाते हैं और यह मार्ग आसान हो जाता है तथा मोक्ष मिलता है। इसीलिए मोक्ष के लिए ही गंगाजल और तुलसी का सेवन मृत्यु के समय किया जाता है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और ऐसे ही वीडियो को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।